अब क्या करें क्या नहीं वीडियो में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे इस टाइप की रील्स को अपने मुवाइल से एजिली क्रेट कर सकते हो ऐसी रील आजकल इस्टाग्राम पर बहुत ही जादा ट्रेंडिंग में चल रही है और इस वर व्यूज भी अच्छे खासे मिलियंस में आ रहे हैं इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दू हमारे जो यह चैनल है इस पर कुछ टेकनिकल इश्यो आने के कारण आगे आने वाली वीडियो को हम अपने सेकंड चैनल पर अप्रोड करेंगे एक है वीडियो और दूसरा है कैपकट वीडियो को आपको आपको इसका डाउलोड कर सकते हैं अब यहां पर आपको अपना वीडियो से पहले कर लेना है आपको सामने यहां पर कई सारी वेबसाइट ऊपन हो जाएगी बट आपको क्या करना है जो यह पर स्ट वेबसाइट है इस पर tap कर लेना है, इससे बाद आपके सामने एक नई window open हो जाएगी, आपको simply यहाँ पर scroll down कर लेना है, और कुछ इस type से यह template है, आप चाहिए तो इसको play करके भी देख सकते हैं, इस template के bottom में आपको एक option शो हो रहा होगा, use template on CapCut, इस पर आपको tap कर लेना है, इस से क्या होगा जो आपके template होगी, आपके CapCut Cap में open हो जाएगी, इस time पर आपको ध्यान रखना है कि आपका VPN हो connect होना चाहिए, तब ही यह app work करेगी, अब इस template को use करने के लिए आपको simply use template पर tap कर लेना है, यहाँ पर आपके सामने आपकी gallery open हो जाएगी, आपको simply photos पर चले जाना है और अपने कुछ photos को यहाँ पर select कर लेना है, आप चाहि सकते हैं हमारी वीडियो कुछ इस type से play होगी, और इस पर एक sound पहले से ही यहाँ पर add हो चुका होगा, तो आप इस sound को remove कर सकते हैं बाद में, ठीक है, तो मैं आपको बताऊंगो कैसे आपको हटाना है और जो इसका real का original sound है उसे add करना है, अब यहाँ पर आप चाहिए तो text भी add कर सकते हैं, और अपना text add कर लेना है, बट में यहाँ पर कोई भी text add नहीं करता हूँ, और इसके बाद simply हम अपनी gallery में इसको save कर लेंगे, gallery में save करने के लिए simply export के बटन पर आपको type कर लेना है, और यहाँ पर से अपना export resolution को select करने के बाद simply done के icon पर type पर export without watermark पर type कर लेना है, इससे कि अगर जो आपको यहाँ पर cap cut का watermark था वो remove हो जाएगा, और बिना watermark के यहाँ पर आपकी वीडियो आपकी gallery में save हो जाएगी, अब इस वीडियो को पहले अपनी gallery में save होने देते हैं, फिर में आपको बताता हूँ कि इस reel का जो original sound है, उसे आपको कैसे इ इस app को close कर लेंगे, अब यहाँ पर आपको नीचे description box में इस sound का link बिल जाएगा, आप जैसे ही उस link पर tap करेंगे, आपके सामने ये page open हो जाएगा, आपको simply यहाँ पर क्या करना है, यूज ओडियो के आगन पर tap कर लेना है, then यहाँ पर से अपनी वीडियो को select कर लेना है, तो आपकी वीडियो यहाँ पर बन जाएगी, तो कुछ इस type से आप अपनी इस वीडियो को edit कर सकते हैं, तो बस यहीं वीडियो थी, और आपको अगर कुछ भी doubts होते हैं तो आप simple हमें comment box में comment करके बूल सकते हैं, और हां make sure आप हमारे second channel को भी subscribe कर ले, इसका link आपको कर दो कर दो हमें